1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टॉक मां इंवेस्ट किये 6 साल बाद इस इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टॉक में इंवेस्ट करे निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और निफ्टी के एन्योलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही रिटन परसंटेज अगर बविश्य में भी कंटिनी होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आये देखते हैं झाल में झाल में निफ्टी स्टॉक्स में इंवेस्टी स्टॉक्स में देखे झाल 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 Thank you झाल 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 झाल